अलो विद्यार्दी मित्रो जेसी करष्ण, दोर अन्याद स्विशाई सामाजिक विग्नाण प्रकरन नंबर पाच भारत नवो शाहितिक वार्सो अपने दिवाली आगावना समय नियंदर चेप्टर पाँच नियंदर प्रकरन पाँच मा आपनों प्राचिन वैदिक सहित्य नो अभ्यास करियो हतो हवे मध्यकालिन सहित्य पन गणाबदा सहित्य नो रिकास थेलो जोवा मले छे तो जो मध्यकालिन सहित्य मा पहला नंबर है संस्कुरु सहित्य निवाद करिये तो उत्तर भारत मा मध्ययुगना प्रारम मा सहित्य नि मुख्य भासा संस्कुरु थती मध्ययुगना प्रारम मा कश्मिर मा स्वम्देव नामना कवी ये कथा सरीच सागर अने कलहने राध तरंगिनी नामनो गरंथ रच्यो हतो राध तरंगिनी भारत नो प्रतम एतियासिक गरंथ मानवामा आवे छे कभी जही देवे गित गोविन नामनो एक सरस काविय लख्यो हतो ते संस्कुरु साहित्य मा उत्तम कावियो मा जेनी गणत्री थाई चे दक्सिन भारतमा संक्राचारिये भास्यानी रचना करियाती आम आ समयनी अंदर हिंदी राजस्तानी अने अवदी साहित्यनो पन विकास थेलो जुआ मले छे तो जुओ आ समय अप ब्रस्तेली भासाओमा अधुनिक भासाओनो विकास सरु थेयो कवी चंद बरदा ये हिंदी मा प्रुथ्वी राज रासो नामना कावियनी रचना करियाती ए हिंदी साहित्यनी प्रारंबिक ग्रंत अत्वातो रचना मानवामा आवे छे प्रुथ्वी राज चौहान नी विर्तानों सवर्य गाथा भरिव वर्णन करेलू जोवा मले छे हिंदी नाबे साहित्य सरुपो छे एक उरज अने बिजानम्बरे खड़ी बोली राजस्तानी भासामा आलहा उदल बिसल देव रासो आ समयनी विक्यात वीर गाथावो दोवा मले छे अवी मुला दावदे अवदे भासामा चंद्रायन नामनों ग्रंत लखिवातो छे अवद भासानों सवती जुनों ग्रंत मानवामा आवे छे आव प्रांत मज्जे युग नी अंदर तमिल भासा तमिल नी अंदर पन गनुबदू सहित्य रचायू हतू जुओ मज्जे युग दर्म्यान ज्रविड कुलनी भासामा गनुबदू सहित्य रचायू एमा कवी रूप तुंगे कन्नड मा कवी राज मार्ग नामनों कावे ग्रंत लख्यो हतो कन्नड सहित्य मा जैन जर्मनी असर पन जोवा मले छेू एमा कवी पंपा कवी रन्ना अने कवी पोन्नानों समावे स्थाय छेू जो जैन तिर्थकरोना जीवन आधारित आधि पुराननी रचना कवी पंपाये करी कवी रन्ना अने अजित्नात पुरान अने गदायुद नामना ग्रंतो रच्या हता कवी पोन्ना ए सोल मा जैन तिर्थकर सांतिनात ना जीवन आधारित सांति पुरान ग्रंतनी रचना करी हती आम कवी पंपा पोन्ना रन्ना कन्रड सहित्यमा त्री पुटी गणाय छे कवी कंपले तमिलमा रामायन नी रचना करी हती अने मध्ययुगमा मलयालम सहित्यमा पन रचायु अतु मलयालम सहित्यमा पन गणाबदा सहित्यनी रचना जोवा मले थे आउ पुरांत मध्ययुगमा फार्षी सहित्यमा पन रचना करी हती अने में पन रचना करी हती अने में पन रचना करी हती फार्षी सब्दों नो समावेस थेलो जोवा मले थे आ समय मा फार्षी बासामा लखायेलू एतियासिक सहित्य ए तुर्क प्रजानों भारत ते करेलू एक नोद पातर प्रदान मानुआमा आवे थे तुर्कोए भारत ने इतियास लेखन नी आरब इरानी परमपराथी परिचित कराव्यू अने तुर्क लेखकोए फार्षी भासामा भारत ना इतियास नूँ विवस्तित विवरान करेलू जोवा मले थे मज्यविक दर्म्यान अनेक सहित्यकारो थाई गया एमा जियावी उद्दिन बर्निये बे ग्रंथो रचिया चे तारिके फिरोज साही जेमा खलजी अने तुगलग वन्सनू वर्णन जोवा मले चे आउप्रांत फत्वा ए जहांदारी ग्रंचे आ ग्रंथ राजकिय सिधान्तो आधारित ग्रंथ रचायलो जोवा मले चे आ समयने अंदर अतिम महत्वना सहित्यकार अने विद्वान जो थाई गया होई तो अमीर खुसरो एक महान सहित्यकार संगितकार अने इत्यासकार महनोमा आवे चे तेमनो परिचै अत्वातो टुकनोध बोड़नी परिक्षामा अन्यकवार पुछाई चे जो अमीर खुसरो एक कवी इत्यासकार रहस्यवादी संथ अने संगितकार हता अमीर खुसरो ना गुरु हजरत निजामो दिन ओलिया हता तेमनी मुख्यकृतियो मा आसीका नूर सिपिहर अने किरातुल सदायननो समावेस थाई चे आउप्रांत तेने पोताने भारतिय होवानो गर्व चे एवो अनुबव एने पोताना सहित्यमा करियो चे ते भारतने प्रुथुविपननो स्वर्ग गणावतो हतो तेने पोताना पुस्तको मा भारतनो वातावरन भारतनी सुन्दरता अने इमारतो तेमज ग्नान विग्नानना पुसकल वखान करेला जोवा मले चे अने ते द्रड़ पने एवो मानतो हतो के हिंदु दर्मनों सार्तत्व अने इसलाम एदले के मुसलम मुसलिम दर्मनों सार्तत्व बन्ने दर्मनों मलतो आवे चे ते दिल्ली नी आजु बाजु बोलाती भासा ने हिंदी भी भासा कहे तो अने ते पोता नी मात्रु भासा गणावतो अने तेने हिंदी अने फार्सी ने भेगी करी चोपाईवाने दुहावनी रतना करी तेने सरू करेली स्वच परंपरा सद्यो सुधी आजे पन चालू रहेली चे केवानों तातपरिय अने मतलब एचे के अमिर खुश्रोय पोताना सही तेमा भरपूर वखान करेला जोवा मले चे आउपरांत जोईए तो मध्ययुगनी अंदर बंगाल गुजरात अने अन्य राज्यो ना सुल्तानों स्थानिक भासाओ मा अन्यक सहित्य ने अन्य राज्या अन्य व्यक्त्यों ने आसरे आपयो हतो कभी रे सदुकडी भासा मा पोताना दुहाओ नी रचनागरी आ समय मा हिंदीनी बे बोली एक बोजपूरी अने बिजानम्बरे अउदी वगेरे नो समावे स्थाई छे तेमज मलिक मुहमत जैसिये अवदी मा पदमावत महा काविया लख्यू हतो कभी तुल्सिदा से लोग भासा मा राम चरित मानस्नी रचना करी सुपी संत सेक बुर्हान ना सिश्य कुतूब ने बुगावती नामनो गरंथ रच्यो हतो बंगली भासा मा पृतिवासे रमाय ने कभी चंदिदासे सेक्डो गितो रच्या हता अवपरांत बंगल मा चैतन्य महा प्रभु ने प्रभु ने बक्ति गितो लख्वानी परंपरा सरुते यती गुजरात मा नर्शी मेता अने महाराश मा मराथी भासा मा नामदेव अने एक नाथे भक्ति गितो लख्या हता कस्मीर मा जैनुल लब्दीने ना असरे ये महाबारत अने राज तरंगनी जेवा संस्कुरूत ग्रंथो नो फार्सी मा अनुवाद जोवा मले चे विजय नगर ना समराड प्रुष्ण देवराईये तेलुगुमा आमुक्त माले दा नामनो ग्रंथ रच्यो हतो आम आ समय नी अंदर अनेक ग्रंथो रचाया हता हवे मध्यय युगना समय मा कितला साही परिवार के जेमने पन साही तेनी रचना करी हती राजाओं महाराजाओं खुबत सारा लेखको बनाता इनी प्रतिती आपनने साही तेव पर थी जोवा मले चे बाबर ये तुर्की भासा मा तुजू के बाबरी नामनी आत्मकता लखी हती तेनु भासां तर फार्सी मा बाबर नामा नामे थयो हतो जहांगीर पोते जहांगीर ये तुर्की मा तुजू के जहांगीरी नामनी आत्मकता लखी हती तेमज हुमायू लेखन औने वाचन कला मा जानितो न अतो तेनी आत्मक था तेनी बहेन गुल बदन बेगा में हुमायू नामा ग्रंथ लख्यो हतो अवरंग जेब एक सिधहस्त उर्दू अने मुगल साहित्यमा एक जानितो लेखक हतो बहादूर सा जपरे बहादूर सा सिधहस्त प्रख्यात उर्दू कवी हतो कवी अरेक महराजा अकबर बासा अकबर ना समिमा तुलसिदास, सुर्दास, केसवदास वगेरे जेवा जानिता विद्वान साहित्यकारो थाई गया हता आउपरांत रहीम रहीमे हिंदी भासा मा महान कितलाक दुहाओ रच्या बासा अकबरे पोताना दर्बार मा महाबारत रामायन अथर्ववेद भग्वद गिता पंतंत्र वगेरे ग्रंथोनो अनुवात करवा माटे अलग एक राज्यमा खातानी पन रच्ना करी हती अबूल फजले फार्सी भासा मा आईने अकबरी नामनो ग्रंथ रच्यो हतो और अकबर नी आत्म कथा अकबर नामा लखी हती अबूल फजल नो भाई फेजी ए अनेक संस्क्रूत ग्रंथों नो फार्सी मा अनुवाद करियो अतो हवे उर्दू साहित्यना परिजयनी वाद करिये तो मज्ययुग मा महत्वनी गटना होई तो उर्दू भासा नो जन्म आयक नवी भासा साहित्यनी द्रश्टिये एक सम्रूत गणाती भारत नी अन्य भासाओं मा संकक्स आविने उभी हती उर्दू भासा मा वली मिरदर्द मिरत की मिर नजीर अकबराबादी अस्दुल्ला खान गालिब वगेरे महान कवियो थया हता अडार्मी सदी मा उर्दू गध्य नो खुबस सारो विकास्तेयो संस्क्रूत ना मुटा भागना अईतियासी ग्रंथो नू उर्दू मा भासांदर थयू हतू उर्दू मा अनेक मोलिक गध्य ग्रंथो रचाया जे मा महम्मद उसेन आजाद्दे दरबारे अकबरी नामनो महत्वनो ग्रंथ रच्यो हतू अने आज समय मा भारतिय भासाव मा थयली नवल कथाओना विकास मा उर्दू नवल कथाओनो पन विकास जवा मले छे विद्यार्थी मित्रों आपने आजे प्राचिन भारत अरे मध्यकालिन युगनु फार्षी साहित्य, तमिल साहित्य अने गुर्दु साहित्य नो जे अभ्यास करियो एना विसे PDF फाइल अने वीडियो ना माध्यम थी चोपली नो फ्योग करी अने चोपली मा लगवानों रहत्ना कर से